जय माता की दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel संकल्प शक्ति न्यूज़ में हार्दिक स्वागत है। हमने कुछ दिनों से पर्ची बाबाओं का पोल खोल अभियान छेड़ रखा है। एक बाबा हैं पर्ची बाबा, जो pandokhar dham में आधिपत्य जमाए हुए हैं, जिनका नाम गुरुशरण शर्मा है, जो धर्म के नाम पर गरीब जनता को लूट रहे हैं। आज हम उन्हीं से संबंधित कुछ जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। आपने अगर देखा हो गुरुशरण शर्मा का वीडियो जो कल सात तारीख को यूट्यूब में आया था, उसमें वो बहुत बौखला रहे हैं। उनका कहना है कि हम टपोरी हैं। कोई बात नहीं, हम टपोरी ही सही, पर उनकी गलतियों को उन्हें एहसास तो करा रहे हैं। और उन्हीं के क्षेत्र का एक lal singh patwa नामक व्यक्ति है जो उनके द्वारा बहुत परेशान है। हमने उसकी वीडियो डाली तो ये उसमें बहुत बौखला गया और उसको धमकी दे डाली कि तुम हमारे विषय में गलत कह रहे हो और तुम हमारे गांव के पास के हो, जहां के हो, एक चांदनी गांव है वहां का है वह व्यक्ति। उन्होंने कहा हमारे दो तीन रिश्तेदार हैं, थोड़ा संभल के रहना। तो इस तरह की धमकी देते हैं, जो इनकी कमियों को बताता है तो ये धमकाते हैं। और आज आठ नवंबर को और उसमें उन्होंने एक वीडियो डाली है, वो है एक lal singh patwa, जो मुझ ये कुछ दो चार दिन पहले ही मैंने उनकी एक परेशानी की वीडियो बनाई थी जिसमें उनका नंबर ही नहीं लग रहा था। और उन्होंने कहा था कि मैं दो तीन महीने से लगातार चक्कर लगा रहा हूँ पर नंबर नहीं लग रहा। मैंने उन्होंने वहाँ की डिटेल्स भेजी और मैंने उनका जो मेरी बात हुई थी उसको एक इंटरव्यू के रूप में उसमें मैंने अपने चैनल में डाल दिया। उसको देख के वो ज़्यादा भड़क गए और उन्होंने उसे पर्याप्त अनसंट और दबाव दिया। इसके साथ ही एक उसको ज़बरदस्ती में प्रताड़ित करके पकड़ लाए और अपने चैनल से उसका एक वीडियो रिलीज करवाया आज अभी दो तीन घंटे पहले। उस लड़के का नाम है lal singh patwa, जो चांदनी गांव से है, और उससे कहलवाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो हमने पहले वीडियो डाला है वो गलत डाला है, हमारे ऊपर प्रेशर बनाया गया है। Shaktiputra Ji Maharaj ने मुझसे खुद बात की है और उन्होंने प्रलोभन दिया है। तो अगर उस बच्चे का ये कहना है तो स्वाभाविक है उसके पास हर एक मोबाइल में रिकॉर्डिंग रहती है, तो उन्होंने Shaktiputra Ji Maharaj की आवाज़ रिकॉर्ड की होगी, तो उन्हें उसको भी रिलीज करना चाहिए था। और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो इसी से समझा जा सकता है। इसके साथ ही आपने देखा होगा तो अपनी वीडियो में वो लड़का खुद पूरी बात उनकी नहीं कह पा रहा है, क्योंकि जो सत्य है तो सत्य है। उसने स्पष्ट ये भी बोला क्योंकि आप मेरा यहाँ नंबर नहीं लग पा रहा था तो मैंने वहाँ बोला था और उन्होंने डाला है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और हमने भी जो उसने बताया था वही उसकी हमारी बातें डली थी। और रह गया प्रलोभन का, तो प्रलोभन की तो कोई बात ही नहीं, क्योंकि उस लड़के का फिर से हमारे पास दो बार और फ़ोन आया है और उसने बताया कि आज भी मैं उनके दरबार में गया तब भी नंबर नहीं लगा है, मेरे से संबंधित और भी कई लोग प्रताड़ित हैं। इसके बाद भी अभी एक और, उसके बाद भी, क्योंकि उस समय तक वीडियो उसका नहीं पड़ा था, उसने एक और कॉल किया, उसमें बताया कि वो नहीं लग रहा था वो नंबर, तो मैंने उन्हें, उनके जो गार्ड है उसको कहा कि अगर मेरा नंबर आप जल्दी नहीं लगवाते हैं तो मैं वीडियो डलवा दूंगा। उसने कहा डलवा दो, तो मैं जो करना है कर लो। ये बातें इसके बाद की हुई हैं और मैं वो रिकॉर्डिंग आपको सुनाऊंगा भी। तो इसी से आप समझ लीजिए कि उस व्यक्ति पर कितना, आप उसका फेस देखेंगे उस वीडियो में तो आप कहेंगे ये तो बड़ा प्रेशर में बार बार ओंठों में जीभ लगा रहा है और इधर उधर देख रहा है कि ये लोग कुछ कह तो नहीं रहे हैं और ज़्यादा कुछ गलती ना हो जाए, उससे ज़बरदस्ती प्रेशर बना के अपनी बड़ाई करवाए हैं। तो ये अब क्योंकि ये जब बात आ गई है और जब उसके माध्यम से दबा दिलवा कर हमारे ऊपर लांछन लगा रहे हैं तो हमें तो सफाई देनी पड़ेगी और सफाई का प्रमाण देने पड़ेंगे। हम उसने जो दो बार हमसे बात की है वह वीडियो की जो वह जो ऑडियो है उसे भी हम रिलीज कर रहे हैं। पर हम एक बात कह रहे हैं, अगर उस लड़की के ऊपर किसी भी तरह का दबाव बनाया जाता है या उसके साथ कोई भी घटना घटित होती है तो उसके लिए गुरु शरण शर्मा जिम्मेदार होगा। इस बात को ध्यान दे लें, उसके ऊपर किसी तरह का प्रेशर न बनाए और अगर उससे मिलने का उन्होंने इक्कीस सौ की पर्ची कटाई तो उससे मिल लें, उसकी समस्या का समाधान कर दें। इससे ज़्यादा तो हम उससे नहीं कह रहे हैं कुछ। अब इतना ना करके और उससे उल्टा कहलवाया जा रहा है, बहुत गलत हो रहा है। मैं शासन से भी आग्रह करूंगा, अगर उस बच्चे के साथ, lal singh patwa के साथ किसी भी तरह का कुछ होता है तो उसका जिम्मेदार गुरु शरण शर्मा होगा। अब मैं आपको उससे संबंधित ऑडियो आपको सुना रहा हूं।
हेलो।
जय माता की।
जय माता दी।
जी भैया।
अब हम तो बताओ, हम अब हमारा कुछ, अब हमारा नंबर लगे तब तो पता चले भाई हमारा काम हो रहा है।
हम ऐसा है, आपका आपका सीधे आपकी वीडियो हम डाल रहे हैं बना के हम उन्हीं को भेजेंगे, तो जब उन्हें दिखेगा ये तो गड़बड़ हो रही है तो फिर बुला ही लेंगे वो।
हाँ। हम्म, वो तो बात सही है। नहीं तो मैंने आज उनको बोला भी था, उनकी एक गार्ड मैन है, उनकी चौबीस घंटे साथ में रहता है।
हम्म।
तो कहता है कि जाओ तुम डाल दो, क्या करोगे, कुछ नहीं होने वाला है।
हाँ ठीक है ना, कुछ नहीं होने वाला है। अब ऐसा होता है ना, सामने वाला तो यही कहेगा ना यार।
हाँ। नहीं नहीं, वो लड़का ही था, छोटा सा है, मतलब उनकी गुरुजी के साथ में रहता है चौबीस घंटे।
हाँ।
तो आज मैंने उसको बोला कि देखो मैं तो, तुम तो जा, वो लड़का जानता है मेरे को क्योंकि मैं बहुत दिनों से आ रहा हूँ।
हम्म।
तो इसलिए तो आप उससे सही बात करो तो आजकल जानते हो उल्टा ही लगता है तो कहते हैं अरे यार जाने दो जाओ करा लो बोले हमारा गुरुजी का कुछ नहीं होगा। तो हमने कि होने को आजकल किसी का कुछ नहीं हो रहा लेकिन ये को डल तो जाइए भाई लोकल के आदमी भटक रहे हैं आस पड़ोस के आदमी भटक रहे हैं तो बाहर को का बाहर वालों को क्या होगा?
भटक रहे हैं। हाँ, वो उससे अपने आप मैसेज जोन जाएगा तो उन्हें पता चल जाएगा।
नहीं मेरा तो यही सिद्ध है कि मतलब हम लोकल के आदमी होके तीन चार किलोमीटर दूर के होके तो हमारा इतने दिन हो गए और जो बाहर के हैं तो बेचारे उनका क्या हो रहा होगा है ना? अब अब वो जो ये बता ये है कि गार्ड लोग थोड़ी जानते हैं कि लोकल का है हमने उनको बताया भी कहते हम नहीं जानते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो एक क्या है कि मेरे गांव की भी है ना एक दो लोग वहाँ संपर्क किए तो मैंने उनका बताया तो बोलते हम किसी को नहीं जानते।
हम्म।
ये बात है। अब बाहर उनका ये कहना होता है कि ये बाहर के होंगे तो यहाँ रहेंगे यहाँ कुछ अ, मतलब देंगे तो यहाँ कुछ उनका खर्चा पानी होगा। हमारा क्या लोकल के हैं दस बीस रुपए लगे आ जाते हैं चले जाते हैं हमारा क्या जा रहा है।
सही बात।
ऐसा है और वो कुछ नहीं है और बाहर वालों को तो खैर बहुत कष्ट है लेकिन ये है कि कम से कम गुरुजी को ये करना चाहिए कि छोटी पर्ची का नंबर लगा तो छोटी को क्रम बाई क्रम देखना चाहिए ये नहीं कि वीआईपी आ गई तो उन्हीं को देखो वीआईपी वीआईपी देख रहा है छोटे वाले बेचारे बैठे रहे दिन भर।
हम्म। तो फिर तो गलत है ना भाई, आपको महत्व तो सबको देना पड़ेगा।
ठीक है ठीक है ठीक है।
हाँ जी, जय माता दी।
ठीक है मैंने भेज दिया सब कुछ।
हाँ, मैं चेक कर लेता हूँ।
ठीक ठीक।
हेलो।
हेलो।
जय माता की।
हाँ जय माता की।
जी बस कौन बोल रहे हैं?
हेलो। लाल सिंह बोल रहा था मैं।
हाँ लाल सिंह भाई, क्या हाल चाल है?
बढ़िया हाल चाल ये बोल रहा था मैं आज भी गया था तो आज भी नहीं हुई मेरी मुलाकात तो।
कहाँ है अभी? और तो आज वीडियो मैं इसलिए आप फोन किया था कि वहाँ तो नहीं हो, मुझे वीडियो डालनी, मैं आज डाल दूंगा।
नहीं नहीं आज जो अभी बात हो रही है ये भी डाल देना।
नहीं वो तो एक्चुअली वीडियो बन चुकी है ना।
है ना?
हाँ वो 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 वीडियो बन चुकी है, केवल वो मैंने बोल दिया है आप इसमें उसको सेंड करना, तो मैंने कहा आपकी जानकारी में डाल दूं।
हाँ। नहीं नहीं कोई बात नहीं और जो आज की बा, आज बताओ आज क्या बताएं तो आज की भी डाल दीजिए। तो अभी कल भी डल जाएगी।
ठीक है। हाँ हाँ।
हाँ।
तो उसको भी मसक दिया जाएगा।
अच्छा चलो ठीक है अभी इसको डालो अभी अच्छे है ना?
हाँ हाँ हाँ।
ठीक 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 ठीक।
हाँ जय माता की।
ठीक।
आप लोगों ने सुना उसकी जो भी स्वीकारोक्ति थी, उसने दो अलग अलग ऑडियो में, दो अलग अलग दिनों की ऑडियो में उसने जो जो स्वीकार किया और वहाँ की बातें बताई, उससे तो आप समझ गए होंगे कि उन्हें अपनी बात को सही करने के लिए, हमें झूठा करने के लिए किस हद तक उतर सकते हैं। वो कितना बौखला गए हैं, उन्हें यही नहीं पता चल रहा है हम कर क्या रहे हैं। आप समझ सकते हैं, क्योंकि अब उन्हें ये लग गया है कि हमारा जो अधर्म का साम्राज्य है, अब ढहने वाला है, इसलिए वो पूरे बौखलाए हुए हैं। गुरु शरण शर्मा जी थोड़ा सा इतना ना बौखलाएं और इस तरह की गलत हरकत ना करें कि किसी के ऊपर आप गुंडागर्दी करें। और आपके ठीक है, आपके बहुत गुंडे हैं, पर इसका मतलब यह नहीं है कि आप अन्यसरी किसी को भी परेशान करेंगे, किसी को भी प्रताड़ित करेंगे। तो मैं आपसे चाहूँगा कि इतने ना बौखलाएं, आप अपने साम्राज्य को नॉर्मल करें और अपने आप को भी नॉर्मल करें। इतना गुस्सा अच्छा नहीं होता है। और एक बात आप समझ लीजिए कि जिस तरह आप धर्म की आड़ में ये ठगाई का कारोबार कर रहे हैं, ये बहुत गलत है। इसको आपको बंद कर देना चाहिए। आप धर्म को बदनाम मत करिए। और मैं शासन से भी चाहूँगा कि वो अपने संज्ञान में ले। इन्हीं शब्दों के साथ जो भी इस वीडियो को हमारे सज्जन लोग देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, जिससे दूसरे लोग भी उस वीडियो को देख के वहाँ की सत्यता को समझ सकें और वहाँ से बच सकें लुटने से। इन्हीं शब्दों के साथ जय माता की।